तो ये 4 एपिसोड ना बहुत ही रूलाने वाला है क्योंकि इस एपिसोड का देख करना जितना मैं रोई हूँ उतना शायद ही कोई रोया होगा क्योंकि पहली बार, पहली बार मैं किसी ड्रामा या सिरीज को देखकर इतना रोई T.S.O.U. को देखकर जितना मैं नहीं रोई हुना उतना कि इस सिरीज का सिर्फ एक एपसोट देखकर रोई रोने ध्योने वाली बात हो रही है तो ये सब ठीक है बट चलो स्टार्ट करते है एपसोट के स्टार्टिंग में हम प्लेंग को देखते है जो बहुत ही अपसिट नजर आती है वो अपने हाथों को देखती है हम फिंगर के उपर बैंडिच लगावा देखते है हाथ बिल्कुल ही रूखा सुखा हो जाती है प्लेंग अपने हाथों को देखकर उसे याद आता है जब वह डाइनिंग टेबल क्लीम कर रही थी तो तभी आंटवी के आवाज सुन करना प्लेंग डर जाती है उसके हाथों से प्लेट नीचे गिड़कर तूट जाती है तो प्लेंग जैसे ही टुटा हुआ प्लेट को ठान क्लावान अति हाती है और यू प्लेट को देकर यूट से बेटा थी और बेंड़ी लगती तो इसका हम फृर्स प्लेंग को कपड़े वश करते हैं मैं यूठ chem feelings औम प्लेंग यूज नहीं हो पा रहे होते हैं तो फिर पीलेट आपने काम करती तबहेंको करती हात को शेक्न क उद्वार्बादे एक बताती कि उसे लगा था कि कुछ दिनों में जो कुछ भी मकड़ीयगी जब से पकरती कि तब से गीटार को एक बार भी नहीं पकड़ी तो यह सब दे करवान कोलगा कि शायत अब में कभी भी गिटार नहीं सोच करते हैं मेरे पास सिर्फ यही है च exception करते हैं लुए है आपट स्कूल कुछ पैसे औरनक के बारे में सोच रही तो बस यही सब सोच के पकर ली तो पुछती है क्या तुम जो मेंँदे स्हां सनग लिखी उढ़ करने वाली तो बताती है कि वान के लिए कोई भी स्यंख तया नहीं हुआ तो कब तक दया ड़ेडी हो इस बारे में वान पुछने लगती तो प्लेंग कहती है सॉंग लिखना असान नहीं इसके लिए हमें फोकस की ज़रुवत परती है तो थोड़ा लेट होगा और यह सब कहते हुए प्लेंग गिटार प्लेंग करने लगती तो वान प्लेंग को देखकर चीप पर किस करते हुए गुड़ लग वि तो यह देखना प्लेंग का याद आता है जब वह कम्पिटीशन के बारे में वान से पूछी थी तो वान कम्पिटीशन में पास हो गई थी लेकिन आज तक पड़ेंग से छुपा कर रखी वान की रिजल्ट को देखती है जसमें वान का बहुत अच्छा ग्रेड आया होता ह वाण क्लास की टॉपर होती है इन सब चीजों को लेकर वाण कभी भी प्लींग को नहीं बताई यह सब देखकर प्लींग को कुछ समझ मैं या 타 कि आखिरकार वाण यह सब ज्ञूट क्यों बो ली वाण हर वक्त अपने आपको मा Success क्यों बताई इतना अच्छे मांक्स आने के बावजूद भी जूट बोलने की क्या जवरत थी तो यही सब सोचते हुए प्लिंग को याद आता है जब वो दोनों रिजल्ट के बारे में बात कर रही थी तो प्लिंग अपने रिजल्ट के बारे में बताती है कि उसका पिछले एक्जाम से अच्छा नहीं आया तो यही सब याद करके प्लिंग को गुसा आता है वह वान को चारों तरफ खुझने लगती तभी वह वान के पैरेंस के बाते करते हुए सुनती है जो सच में अनेक्सपेक्टेड था अंट्वी इस तरह से कहेगी सोच भी नहीं सकते थे वान के फादर जो पैसे प्लिंग को दिये थे इस बारे में भी बात करता मतलब कि फादर का नजर प्लिंग के पैसे पढ़ है प्लिंग के पैसे लेकर उसे बाहर निकालने का बात करता आंट्वी कहती है कि वह अलरेडी प्लिंग से बात कर चुकी है थोड़ा टाइम देना चाहिए जब प्लेंग अपने पाँ पर खड़ी नहीं होती तब तक रहने देना चाहिए यह सब जो आंट वी कह रही है ना सिर्फ प्लेंग के सिच्वेशन को थोड़ा बहुत समझते हुए कहीं बट आंट वी प्लेंग को पसंद ही करती यहां पर पता चलता है आंट वी प्लेंग को बच यह सब सोच सकती हैं सोच नहीं सकते थे आंट वी भी वान के फादर के तरह प्लेंग को बाहर निकालने के लिए बारे में सोच थी बट कैसे किया जाए वह उसे पता नहीं प्लेंग यह सब सून कर उसे बहुत हट होता है वान भी अपने पैरेंस को प्लेंग के बारे में ब तो प्लेंग ये सब बात ना करते हुए न सीधे पॉइंट पड़ाती प्लेंग रिजल्ट को वान के ओपर फेक कर पुछती है कि तुम कब से जूट बोल रही थी इसका क्या मतलब है वान ये सब देखकर रोने लगती क्यूंकि क्यूंकि अब प्लेंग को पता चल गया तो प में complete नुψी में करना चाहती थी मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ अगर हम तुनों perfect होतें तो हम एक दूसरे को उतना प्लेइंग के सक्सिस में खूस होती है तो इस वज़े से वन अपने आपको लूजर बना कर रखी वन जो भी अब तक की इन सब चीजों के लिए पिलेंग से माफी मांगती है क्योंकि वो प्लेइंग को पसंद करतीया है तो इस वज़ेंग करना पड़ा तो यह सुन कर कहती है कि अगर कोई किसी को पसंद करते हैं तो उससे जूट नहीं बुलते और नहीं यह सब करते प्लेंग यह भी बताती है कि अब से वह किसी पर भी ट्रस्ट नहीं करने वाली तो प्लेंग यह सब कहते हुए जाने लगती है बटवान प्लेंग को डोकते हुए माफी मांग लगती है तो जब रात हो जाती है तो हम दोनों को देखते हैं जो अभी भी बात कर रही होती है तब ही इन दोनों के पास आती है और अंट वी को बताती है कि वो अपसे आंट के पास रहने के लिए जाड़ी तो आंट वे प्लेंग को आंट फेंग के घर पर जाकर रहने के बारे में सुन करना वो कहने लगती कि तुम तो उससे एक बारी मिली जिस वज़ासे तुम दुनों एक दुसरे को अच्छे से नहीं जानते तो तुम कैसे उनके साथ रह सकती, ये क्या सही होगा या नहीं, तो प्लेंग ये सब सुनकरना इन सब बातों का जवाब देती, प्लेंग कहती है, जो लोग को मैं अच्छे से जानती थी, वो आज स्ट्रेंजर के तरह बिहेफ कर डे, मैं किसी को जानती हूँ या नहीं, अब प्लेंग यहीं चाहती है तो ठीक है, आंट we प्लेंग की डिसिसन को रिस्पेक्ट करने का बात करती, प्लेंग अपने पास से पैसे निकाल कर आंट वी को देती है, वान के फादर पैसे देख कर जल्दी सो उठा कर पैसे दिखने लगते, जो बहुत जादा रकम होती, ये पैसे देखने अच्छे से बात करने लगता है आंटवी जबरदस्ति पैसे छीन कर पिलेंग को वापस रखने के लिए देती तो प्लेंग लेने को कहती क्योंकि जितना दिन अधिन इन्सब के घर में रही बस उसका कंपशना ने तो aunți usi कहती है कि तुमें भी पैसी की जरूरत होगी, तो तुम रखो, बात है घर में रहने का, तो तुम कुछ दिन की लिए थी, तो यह पैसे कुछ जादा है, तो तुम रखो, तो प्लेइंग पैसे को वापस ले लेती है, और जो कुछ Aunty сил कहीं, उसे रेस्पिर करने का ब प्लेंग को लेटर लिखते हुए देखते हैं जीस सोजे से आखरी लेटर छोड़ने का डिसाइड करती लेटर काफी इमजनल होने लगती है दोस्ट्रॉंग और इसके बाद अपने ब्रेस्टर देने का बात करती यह स्टेप बैक लेटी और वान को बाय करते हुए महां से चले जाती और यहीं से एक साल बात का सीन दिखते है अपने रूम में अकेले बैठी होती है गिटार प्ले करते वे नजर आती प्लेंग सॉंग भी लिखती वान रेगुलर डे के तरह युनिवरसिटी जाती है क्योंकि वान इसकूल से अब पास आउट हो गई पास आउट ह रचे अपस्तों रहता है तो यहीं से बस सीधे करें टरीन 8 के बाद हुम प्लेंग को देखते हैं जो अपने रुम में रहती तो जब फेले मेडियसन लेती प्लेंग को हम देखते हैं mb соврем कामजोर नजर आती है क्योंके वह पहले के तरह kinda also प्लेंग कितने मुश्किल हालाग से गुजरी होगी इतने साल क्या क्या देखी होगी क्या उसके साथ हुआ होगा हम सोच भी नहीं सकते खैर प्लेंग के पास लैंड ओनर का कॉल आता है वह नीचे आकर अपने बॉर्फरेंग को संभालने को कहती यह सुनकर प्लेंग नीचे जाती है तो उसका बॉर्फरेंग ब्रेक अप करने को मना करता बट प्लेंग इसके बात नहीं सुनती क्योंकि यह आदमी प्लेंग से अपने वाइफ को लेकर जूट बोला कि उसका एक वाइफ है और एक बच्चा भी तो प्लेंग उसे अपने फैमली को देखने को कहती कि लेडि प्लेंग को यहां से जाने को कहती क्योंकि उसके और उसके बॉइफ्रेंट के वज़ा से रेसिडेन का प्रोब्लम हो रहा तो अब जाना होगा तो प्लेंग जल्दी से मूव होने का बात करती और यहीं सब कहते हुए फ्रेंग होश में आती है तो वह अपने आप तो नर्स बताती है कि वह अभी घर नहीं जा सकती क्योंकि प्लेंग का फुलू हो गया तो दो या तीन दीन होस्पिटल में डैना होगा तो प्लेंग होस्पिटल के एक्सपेंस के बारे में पुछने लगती तो नर्स कहती है कि लैब रिजल्ट का वेट करना होगा जिस तरह क सब देखकर experience के बारे में बता सकते हैं तो हम प्लेंग को देखते हैं जो नर्स से बात करते हुए बाड ओनर के मेनेजर के पास कॉल करके अपनी हालात बताती है advance भी मांगती है बट वो प्लेंग को जॉब से fire करने का बात करता तो प्लेंग इसी मौका का फायदा उठाते हुए होस्पिटर से भागने का डिसाइड करती प्लेंग ठीक से चल भी नहीं पाती है बट फिर भी प्लेंग अपने हेल्ट का ना सोचते हुए जाने लगती तबी प्लेंग दो डॉक्टर को वान मीवा के बारे में बात करती हुए सुनती है तो प्लेंग वान मीवा के नाम सुन करना रेशेप्सन में आकर डॉक्टर वान मीवा के बारे में पुछने लगती कि इस नाम से कोई डॉक्टर है या नहीं तो वो वर्ड के बारे में पुछती है कि डॉक्टर किस वर्ड में काम करते हैं तो इस बारे में प्लेंग को बिल्कुल भी पता नहीं रहता तो फिर भी वो लेडी चेक करके बताती है कि इस नाम का डॉक्टर है बट आपको क्या काम है इस बारे में बता सकते हैं तो ये सुनकर नप बहाना करने लगती कि जिस डॉक्टर वानमिवा को जानती है वो ये नहीं और ये कहते हुए होह से जहने लगती तब युए वान मुड को देखर उसे रोकती है और साफ साल बात दोन्हों एक दूसरे को देखती है युलि भी फिरीज हो जाती उसे दुनिया के बिल्कुल भी ख्याल नहीं रहता आस पास क्या होड़ा बिल्कुल भी खबर नहीं होती बस एक दुसरे को देखने लगती वान प्लेंग को देखकर बीना कुछ सवाल किये बीना कुछ सोचे समझे प्लेंग से गले मिलती है तब ही प्लेंग फ्री से फेंट हो जाती तो जब प्लेंग होश में आती है तो प्लेंग फ्री से अपने आपको हस्पिटल रूम में पाती है प्लेंग वान को बगल में देखकर कहती है काफी साल हो गए तुम्हें देखना तो वान बताती है कि 10 यर्स नहीं बलके 13 यर्स 13 साल हो गए तुम्हें जाना तुमने जाने से पहले सिर्फ एक लेटर छोड़ी जिसमें अपने आपको ख्यार रखने का बात की तो फिर तुम इस तरह के हालात में कैसे आ गई तो ये सुनकर प्लेंग पुछती है क्या तुम मुझे ब्लेम कर्ड़ी तो वान हा कहती वान प्लेंग को ब्लेम करते हुए कहती है कि तुम अपने आपको ख्याल क्यों ने रखी तुम बिमार कैसे हो गई तो प्लेंग बताती है कि उसके पास कोई चांस नहीं था जो होड़ा खुद बखुद होड़ा अगर चोईसेस रहती तो बीमार कभी भी नहीं पड़ती तो वान फालतू के एक्सक्रिसित देने को माना करती और लैब रिजल्ट के बारे में बताती है कि प्लेंग को निव स्ट्रेंज टाइप का फ्लू हो गया तो दो या तीन दिन अब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा तो यह सुनकर प्लेंग कहने लगती क्या सच में एडमिट होना पड़ेगा क्या मैं मेडिसन लेकर घर नहीं जा सकती तो वान मना करने लगती कि उसे हॉस्पिटल में ही रहना पड़ेगा रहना पसंद हो या ना हो फिर भी रहना पड़ेगा इस बार हॉस्पिटल से भागने का तो बिल्कुल भी सुचने को मना करती और बड़े होने का बात करते हुए बचकानी हरकत करने को मना करती तो ये सब कहते हुए नवान वहां से जाने लगती तब ही प्लेंग वान से कहती है कि तुम बिल्कुल चेंज हो गई पहले के तरह बिल्कुल भी नहीं रही तो ये सुनकर वान कहती है कि 13 साल हो गए, मैं चेंज नहीं हूँ बट हालाग चेंज हो गए इतने साल अलग रहने पर बस हमें strange type की feel हो डी, इसके इलावा और कुछ भी नहीं तो playing कहती है कि मैं जानती हूँ लेकिन तुम्हारे पास से एक चीज मिसिंग होकर है और ये और कुछ नहीं तुम्हारा smile तो वान बताती है कि कुछ साल पहले कोई मेरे life से बीना बोले चले गई और हमेशा के लिए गायब होकर मेरे smile को अपने साथ लेकर चले गई और ये सब कहते हुए वान वहाँ से चले जाती जहां पर अपने boyfriend को सबसे बतमेशी करते हुए देखकर उसके पास आती और ये सब जो हरकत कर रहा हुए तो फिर से मेकप करने का बात करता है कि आज के बाद वह कभी भी दुस्से और नहीं रखेगा अपने बच्चे को अच्छे से रखेगा वह पिलेंग के हाथों को पकरते हुए माफी मांगने लगता प्लेंग हाथ चोने को कहती बट वह नहीं छोड़ता तब ये वान वहां सामने उसे वह अपना वाइफ बता रहा यह आदमी बीच में नाक परने को कहकर वान को थपर मानने चलता है बट वान चिलाते हुए मानने को कहती क्योंकि पुलिस को वह अल्रेडी इंफॉर्म कर दी तो अगर ऐसा हुआ तो बहुत महंगा परने वाला तो यह सुनकर वह फ वान को हीट करने चलता है तब ही पुलिस वहां पर आती है जिसे देखकर न वह आदमी डड़कर वहां से चले जाता तो इसके बाद दोनों टैरेस पर मौजूद होती है वान हॉस्पिटल से भागने का रीजन पुछती माना करने के बावजूद भी प्लिंग बात क्यों न कोया है फिलिंग बुल शक्राइब मुझे भूल गई तो समझकर चासे , टो यह सुनकर आवान कहती है कि किसी इसको ब्ल प्हुलाना असान है था फिलिंग दोगी सकती होडिशा , एसको बtak रह нов semi नहीं पाता संए। मिले को इस रखना था 5 तो उसकों मिले बात कोतार बीन ह conducting और जोब मिलने का बात करें सारा पैसे वापस वापस एक वाली बात चल रही है क volunt को पे करना है और जा करना वान को पैसे लेना पडेगा और यह सब कहते हैं और रहर हां को होस्पिटल में नर्स वाण के पुछती कि वह अभी कहां पर है तो नर्स बताती है कि डॉक्टर वान घड़ पर कुछ समान लेने के लिए गई तब वहां पर आती है तो प्लेंग वान को देखर पुछती कि तुम कहां गई थी तो वान बताती है कि आज रात हॉस्पिटल में रहने का सोच रहे तो बस से भागने का एक भी मौका ना देने का बात करती और भागने से पहले लेटर या नोट जो छोड़कर प्लेंग जाती है ना उसे लिखने को माना करती इस तरह के थिंग से वान नफरत करने का बात करती तो यह सुनकर प्लेंग फिल कभी ऐसा ना करने का बात करती है और पु कि तुम अभी क्या करें क्या तो प्लेंग हा किसी और जो लिखा करती तो फृणड़ेंग करती टो वान कुछती है तो प्लेंग बताती hen कि वह बार में काम किया करती थी जिस वजह से रात को लेट हो जाता तो घर पहुंचने के बाद रेस्ट लेना ही बहतर समझी यही सेम रूटीन हर दिन रिपीट होता तो दूसरी चीजों के लिए कभी टाइम नहीं मेला तो यह सब सुनकर वान पूछती है कि तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ जो तुम इस तरह की हालात से गुजरी तो प्लेंग ज्यादा इंपोर्टन ना बता कर कोई भी चीज अपने बारे में नहीं बताती तो वान प्लेंग को सब कुछ खेने को कहती और वान बताती है कि जब फिलेंग घर छोड़कर चले गए थी तब आंट भी कहीं की प्लेंग अपने अंट फेस के पास गहीं है राण फेस बाते के पास कभी नहीं गए थी वान के घर को छोड़ने के बाद ना प्लेंग सबसे पर आडिक लेह ने के रिए लूंब पर ली इसके बात काम खुजनी कीजस की बट इसको तो यह सुनकर वान पुछती है क्या पेमिंट अच्छा नहीं था तुम इस तरह की जगह पर क्यों रहती तो प्लेंग बताती है कि वह जगह इतना भी बुरा नहीं अगर उससे अच्छा जगह पर रहने का सोचे तो रेंटल फी एक्सपेंसिव होगा और यहां तक प्लेंग जादा नहीं कमाती तो रेंट के जिस वज़ए से ना रेंटल फी का पैसे बहुत मुश्क्र से बच्छती तो वान उस लड़के के बारे में पुछती कि वह कौन था तो प्लेंग बताती है कि वह कोई नहीं था वहर वक्त पीछा करता है जिस वज़ए से ना एक दिन बार म फिल होता उसे क्या क्या सहना पड़ा होगा उसके सिच्वेशन को हम अंदाजा नहीं लगा सकते खेर वान अपने पैरेंट्स के वज़ए से माफि मांगती क्योंकि वान के पैरेंट्स जो कुछ भी पिलेंग के साथ की और खोद वान अपने आपको बिलेंग करती हुए तो जो कुछ भी किये उन सब कुछ न कुछ रिजन होगा तो यह सब सुनकर ना वान पिलेंग के लिए बहुत सिंपती फिल करती है और यह सब कहते हुए वापस आने का बात करते हुए वह से चले जाती तो जब वान बाहर में यही सब सोच रही होती है ना तभी प्लेंग पास आती है तो वान प्लेंग को देखकर ने लगती कि तुम पैशेंट हो तुम कैसे बाहर आ सकती तो प्लेंग वान के फॉलोग परते हुए उसके पास आने का बात करती और चेहती है कि तुम मुझे दूर होते नहीं देख सकती बढ़ अभी तुम खुद मुझसे दूर ह जा रही बलके मैं वापस आने का बात की थी तो तुम इस तरह के बात क्यों नहीं समझी और वान यह सब कहते हुए ना प्लेंग को ना टोनते देती है कि मैं तुम्हारे तरह नहीं हूँ लेटर छोड़कर अचानक से गायब होना यह सब वान नहीं करती वान यह सब कहते यह सब अब घरपर अफर देती है तुवर दो दिन के अंदर रूम खाली करने को यह सब कर चेया कर अपने ganze नोया का वक्ति दी तो यह कुछ ज्यादा जली होगा रूम खुजने में वक्त लगता है तो अब कैसे क्या ओगा इस बारे में सोच कर परिशान होने लगती तो वान ये सब सुनकर प्लिंग को अपने घर पर स्टे करने का उफर देती तो प्लिंग कहती है कि वान के पैरिंस को अच्छा नहीं लगेगा और ये कहते हुए माना कर देती तो वान बताती है कि वो अब अपने पैरिंस के साथ नहीं रहा करती और अकेले रहने का बात करती हुए पिलिंग को साथ में रहने को कहती तो जब सुबह हो जाती है न तो हम वान को पिलिंग को अपने घर लेकर आती हुए देखते हैं जो सच में बहुत बड़ा घर है और खुबसूरत भी प्लेंग ये घर को देख करना कहने लगती कि तुम काफी रिच हो गई तो वान बताती है कि वो अभी रिच नहीं है बस हॉस्पिटल के नजदी के जगा मिला तो बस रहने के लिए ले लिए तो यहां पर न प्लेंग तो प्लेंग इसे देखर उसे याद आने लगता कि जब वान के साथ गिटार शॉप में आई थी तो इसी गिटार को लेने का बात की तो वान प्लेंग को खड़िदलों को कहती तो प्लेंग बताती है उसके पास जो गिटार है वो औरेडी बहुत जादा एक्सपेंसीब है तो बात करते हैं कि जब वो दॉक्तर बन जाएगी तब ओ सिन प्लेंग के लिए खुद अपने पैसे से इस गिटार को लेने का बात करती और आज अपना प्रॉमिस को वान पूरा करते हुए वान प्लेंग को ये गिटार देती है तो फिलेंग इसे लेते हुए कहती कि तुमार जब कर वान माइंड ना करने का बात करती है तो प्लेंग कहती है कि तुम्हें बुरा लगे या ना लगे इससे कोई फर्द नहीं परता तुम अल्रेडी होस्पिटल का बीड़ पे की और अपने घर पर ढहने का उफर दी तो यह सही नहीं प्लेंग वान के साहर जादा दिनों ड्रामटिक होने को माना करती तो वान सिरियस बताते हुए कहती है कि तुम्हारे बेना ये जिन्दी की जीना बहुत मुश्कील है हर वक्त हेवी फील होता वान प्लेंग से कहती है कि प्लेंग का स्ट्रगल कोई कम नहीं था वो भी बहुत कुछ सही होगी बट इसके कि अगर प्लेंग रहेगी तो वह उनकि घर पर हर एक समान को अपने मुटाबिक करने का बात करती मतलब के फीड़ी माइड अपना समझ कर यूज़ करने का बात करती तो यह सुनकर आवान अपने रूम में चली जाती है तो यह वान को अचानक से जाते हुए देखर उसके तब ही वह वान को बिना कपरे में देख लेती और इसे देख कर नजरे चुपाने लगती है क्योंकि वान अब शावा लेने के लिए जा रही प्लिंग वान के बड़ा को देख कर पुछती है कि यह तो मेरा खरीदा हुआ बड़ा है क्या तुम अभी तक इसे यूज किया करती इतने साल हो गए तो इसकी हालत इतनी अच्छी कैसे है तो वान बताती है कि उसके पास प्लिंग के तरफ से दिया हुआ प्लिंग के रिलेटर सिफ यही एक समान है तो वो इसे फेक नहीं सकती वान इसे अच्छे से संभाद कर रखने का बात करती तब ही इतनी नहीं नजर तो यह सुनकर प्लेंग वाण से माफी माघने लगतीकि कि वो वाण को छोड कर गई जिस वाजा से वाण को तकलीफ हुई इन शब द चीजों के लिए माफी मांती हैं माफी मांगते हुए यह जानतीं तुम अभी माफ नहीं करने वाली बट मैं अभी तुम्हारे साथ रहने वाली तो मेरे पास मेकप करने का बहुत खाली टाइम है तो आज है नहीं तो कल माफ करना होगा तो वान इसे कॉंफिडेंट में देखकर कहती है कि क्या तुम्हें सिर्फ माफी चाहिए तो प्लेंग हा पहले भी साथ में शावा लिया करती थी बट पहले छोटी थी बट अब नहीं तो इसे आकवर्ड बता कर ना मना करने लगती तो यह दोनों हाँ यह ना करते हुए और दोनों बेट पर गरती है तो वान प्लेंग को पकड़ लेती और थोड़ा देर इसी तरह से रहने को कहती तो प्लेंग रीजन पुछती है तो वान कहती है कि मैं बस हग करना चाहती हूं क्योंकि मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही थी और यह सब कहते हुए दोनों साथ में यह वक्त गुजारती है तो इसके बाद हम आधी रात को देखती है अचानक से वान का नीन तूट जाता वा यह सब कहते हुए रूम के बाहर चले जाती प्लेंग वान को स्ट्रेस देखकर इसके पास आती है और पुछती है क्या तुम सच में ठीक हो ना तो फिर से वान इस बात को इगनोर करते हुए कि वह जल्दी काम पर चले जाएगी तो घर आने में भी लेट होगा तो चले जाती है तो निश्टे हम दोनों को देखते है वान काम पर जाने के लिए रेडी होकर ब्रेक्फास्ट करने लगती लेंग वान को जल्दी जल्दी खाते हुए देखकर सांती से खाने को कहती और माउथ को और माउथ के उपर लगा हुआ देखकर ना क्लीन करने लगती तो वान फिंगर पर लगा उगा हुआ और मतलब के वान फिंगर पर लगा हुआ खाना को देखकर मतलब जो भी ओ ख Lauder पर देख लो मैं समझाने पारियों उपत में एक पूला को देख कर पूछने लगती लगती यह तुम क्या करी तो उप बताती है देखर पुछने लगती कि तुम ये क्यों पहेंड़ी तो आन बताती है कि वह बाइक से काम पर जाया करती तो बस यूवी रे से बचने के लिए पहेंड़े तो बाइक चलाने वाली बात सुनकर प्लेंग काफी एक्साइटेड हो जाती वान प्लेंग के पास आकर कहती है कि ज बस तुम घर पर आना और साथ में डिनर करना बस यही काफी है तो वान इस बात पर भी अग्री हो जाती कि कोई बात नहीं सब ठीक है ये भी सही साथ में डिनर करेंगे तो ये भी काफी है बट वान को हम जानते है वह इतने असानी से सब कुछ छोड़ने वाली नहीं वान दिनर के लिए तयार तो हो जाती है बट खाने के जगा पर कुछ और इट करने का बात करती है जिसे सुन करना प्लिंग बलश्ट करने लगती है बट प्लिंग वां के पीछे हटाते हुए बगवास ना करके काम पर जाने को कहती है तो वां ना चाहते हुए ना वहां से चले ज जाती है और यहीं पर एपिसोड खतम होता क्रेडिट सीन में हमें देखाया जाता है जब फिलिंग घर छोड़कर चले जाती है ना तो सुबह सुबह वान सोकर उठती है तो वह बगल में प्लेंग को ना देखकर प्लेंग का आवाज देने लगती तब ही वह लेटर को देखत लगती है कि अगर तुम्हारे तैलेंटेंटड होने के बारे में मुझे पता रहता ना तो दोनों साथ में सेलेबरेट किया करते हमेशा कुछ रहते मुझे कोई फर्ट नहीं पड़ता दूसरे क्या सूचते है क्या समझते दोनों को राइवल देखा जाया या नहीं इससे क काफी आज इसे सब लोग के तरह तुम्हारे लिए ये सब दीन नॉर्मल होगा तुम हमेशा के तरह इसको जाया करोगी बट मैं अपने रास्ते दूर जाने का बात करती बट फिर भी अपने आपको अच्छे से खयार रखने का बात करती और ये सब कहते हुए वान को परिशा करने को माना करती फोडेवर वान को पसंद करने का बात करती और ये सब कहते हुए अपना समान लेकर घर से निकलती है वान ये सब देखकर लेटर को रीट करते हुए बहुत रोने लगती वह घर से बाहर आकर चारो तरह प्लेंग को खुचने लगती खुचते-खुचते मे उस वाट चार बज़े जाग जाती तो वो जाने को माना कर सकती थी यहीं ड़र के वजह से आज तक वान ये से बर दास कर रही और आज तक सेम टाइम पर उसे एसास होने लगता कि अब प्लेंग को घर छोने का वक्त आ गया, यही डर हर वक्त सताया करता, पता नहीं जब प्लेंग को यह सब पता चलेगा तो वो क्या करेगी, उसकी एक गलती किसी की लाइफ का ट्रॉमा बन गया, दोनों के हालात अपने रास्ते में सबकी लाइफ हार्ड है, किसी के भी लाइफ असान नहीं, बस इंसानी सोच का फर्क है, जो जज़ करने के लावा और कुछ नहीं करता, खैर अगर अच्छे लगी हो तो लाइक और कमेंट करते ज़रूर बताए कि आपको ये एपिसोड कैसे लगी है, और चैनल